नमस्कार, SPN9news देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मानसी जायसवाल। jyoti maurya, SDM jyoti maurya इन दिनों काफ़ी ज़्यादा चर्चा का विषय बनी हुई है। सोशल मीडिया पर हर तरफ sdm jyoti maurya की चर्चाएं चल रही हैं, उनके इस्तीफे की मांग की जा रही है। उनके पति alok maurya यहां पर लोगों की सांत्वना लेते हुए नजर आ रहे हैं। ये कहा जा रहा है कि जिस तरीके से jyoti maurya जो है उनको अपना इस्तीफा दे देना चाहिए, yogiaditynath को उनके खिलाफ कड़ा एक्शन लेना चाहिए और जिस तरीके से उन्होंने अपने पति alok maurya को धोखा दिया है और भ्रष्टाचार किया है तो साफ तौर पर उनको इस्तीफा अपना दे देना चाहिए। लेकिन इस केस को लेकर के अब jyoti maurya का बयान तो अक्सर सामने आ ही रहा है, लेकिन एक सफाई कर्मी ने यहाँ पर बड़ा खुलासा किया है। आपको बता दें कि पीसीएस अफसर पत्नी jyoti maurya से विवादों के बीच चर्चा में आए पंचायत राज विभाग के सफाई कर्मी alok maurya ने मुकदमे की पैरवी के लिए एक सप्ताह की छुट्टी ली हुई है ताकि 18 जुलाई को वो अपना पक्ष मजबूती से रख सके। आजमगढ़ के रहने वाले alok maurya अपने परिवार के साथ 20 सालों से प्रयागराज के झलवा में रहते हैं। इस दौरान साल 2010 में उसकी शादी वाराणसी के रहने वाली ज्योति के साथ हुई थी। सफाई कर्मी आलोक की तैनाती विहार विकासखंड के गोगौर ग्राम पंचायत में है। अफसर पत्नी ज्योति से विवाद के बाद चर्चा में आए आलोक ने मुकदमे की पैरवी के लिए ग्राम प्रधान नवीन सिंह पिंटू से एक सप्ताह का अवकाश लिया हुआ है। आपको बता दें, आलोक ने बताया कि चूंकि 18 जुलाई को मुकदमे की तारीख लगी हुई है, इसलिए वो मजबूती के साथ पैरवी करने में लगा हुआ है। अनहोनी की आशंका को देखते हुए अब वो परिवार से दूर कमरा किराए पर लेकर रहने को विवश है। आरोप है कि अफसर पत्नी के साथ उसके साथी होमगार्ड कमांडेंट ने भी उसे धमकी दी थी, जिससे वो खतरा महसूस कर रहा है। आलोक ने बताया कि चूंकि मामला न्यायालय में विचाराधीन है, ऐसे में वो अभी कुछ नहीं बोलेगा। जिस ज्योति के लिए उसने अपनी जिंदगी दांव पर लगाई, आज वही उसके जीवन में उथल-पुथल मचाकर बदनाम कर रही है। तो आपको बता दें कि सफाई कर्मी पति आलोक कुमार मौर्य से विवाद मामले में 11 जुलाई को प्रयागराज फैमिली कोर्ट में सुनवाई के दौरान jyoti maurya हाजिर नहीं हुई। उनके वकील ने हाजिरी माफी की अर्जी कोर्ट में दी, जबकि ज्योति के पति alok maurya न्यायालय में हाजिर हुए थे। अब इस मामले में 18 अगस्त को मामले की अगली सुनवाई होगी। और होमगार्ड कमांडेंट manishdubey से पत्नी का जो है वो अफेयर आपको बता दें कि चल रहा था और अब सफाई कर्मी के नए बयान से जो पेशी के दौरान वो गवाह के तौर पर पेश करने वाला है alok maurya सफाई कर्मी को, तो क्या यहाँ पर बड़ा खुलासा होता हुआ नजर आएगा? ये लगातार अटकलें लगाई जा रही हैं। यहाँ पर jyoti maurya का झूठ सबके सामने आता हुआ नजर आएगा। आप इस मुद्दे को लेकर के क्या सोचते हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9।